हेलो दोस्तों, मैं विनय अपने इस YouTube channel CMC Mishra family पर आप सबको तहे दिल से स्वागत करता हूं। हाँ तो दोस्त, मैं आशा करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे और पढ़ाई में तो अभी व्यस्त नहीं होंगे, क्योंकि मुझे पता है कि अभी आप मैट्रिक बोर्ड्स का जो रिजल्ट आया है उसी में थोड़ा सा व्यस्त होंगे, लेकिन हम चाहेंगे कि अब धीरे धीरे आप पढ़ाई में भी व्यस्त हो जाएं, क्योंकि आप हमारे देश के फ्यूचर हैं। आपका ठीक होना ही हमारे देश को ठीक करता है। तो आइए दोस्त, आपके निरंतरता को आगे बनाए रखने के लिए हम उस कड़ी को लेकर फिर से आगे बढ़ रहे हैं ना, जिसे हम गत सप्ताह पहले छोड़े हुए थे। हाँ, आपसे हमारी पुरानी रिक्वेस्ट फिर से होगी कि यदि आप मुझे पहली बार देख रहे हैं ना, तो सबसे पहले आप हमारे इन लेक्चर को देख लें, ताकि इनसे और आज के लेक्चर से आप कोरिलेट कर पाएंगे और आपको समझने में किसी प्रकार की कोई परेशानी उत्पन्न नहीं होगी। हाँ मित्र, आज हम मेनली रूप से बात करने वाले हैं ना कि इटली के एकीकरण का द्वितीय चरण क्या था, या ऐसे कहें तो 1848 से लेकर अठारह तक का जो काल रहा इटली में, उसमें विक्टर एमेनुअल और ऐसे कहें तो काउंट काबूर का क्या योगदान रहा। तो मित्र, मैं थोड़ा सा पुराने लेक्चर पर रिव्यू दे देना चाहूँ ताकि आज से उसे हम लिंक कर दें। मित्र, मैं अपने पुराने लेक्चर में यह बताया था कि फ्रांस की क्रांति से ओतप्रोत होकर, इसमें ऐड करना चाहें तो हम कहेंगे कि 1830 और 1848 की जो फ्रांस में क्रांति हुई, उससे मेजनी ओतप्रोत होकर इटली को एक करने के लिए अपनी जोरदार प्रयास करता है। हाँ, ऐसा जरूर है कि वह अपने जीवन काल में जिस लक्ष्य को लेकर आगे बढ़ा था उसे पूरा तो नहीं कर पाया, लेकिन इटली में जन आंदोलन काफ़ी तीव्र गति से आगे बढ़ने लगा। ऐसे कहें तो राष्ट्रवाद की भावना में तीव्र गति आई। यह मित्र मैं अपने पुराने लेक्चर में बतलाया था। लेकिन जैसे ही इटली में या एकीकरण के लिए जो जन आंदोलन हो रहे थे उसको गति देने के लिए एक शासक आते हैं, ऐसे कहें तो एक सम्राट आते हैं जिनका नाम रहता है विक्टर एमेनुअल। और विक्टर एमेनुअल सार्डिनिया और पीडमोंट के शासक होते हैं। और मित्र, सार्डिनिया पीडमोंट के बारे में मैं बताया था कि अठारह सौ जो पंद्रह में बीना समझौता सम्मेलन होता है तो इटली के वो कई कई छोटे छोटे भागों में तो बांटा जाता है, लेकिन सार्डिनिया और पीडमोंट को एक कर दिया जाता है। हाँ, चाल तो ऐसा रहता है कि वहाँ एकीकरण ना हो सके, लेकिन जैसे ही विक्टर एमेनुअल की एंट्री होती है वहाँ के सम्राट के रूप में, तो यह इटली को एक करने में, या ऐसे कहें तो सार्डिनिया पीडमोंट में इटली के सभी राज्यों को विलय करने के लिए काम करना स्टार्ट कर देता है।
और मित्र अपने कार्यों को क्रियान्वयन करने के लिए या अपने नीतियों को क्रियान्वित करने के लिए एक व्यक्ति को प्रधानमंत्री बनाता है जिसका नाम रहता है काउंट काबूर। और मित्र काउंट काबूर इटली के एकीकरण में वही स्थान रखता है जो कि भारत के एकीकरण में, ऐसे कहें तो भारत को एक करने में सरदार पटेल का जो योगदान है वही स्थान इटली को एक करने में काउंट काबूर का भी रहता है। तो आइए मित्र, आपका समय वेस्ट ना करते हुए हम सीधे टॉपिक पर बातचीत करते हैं। तो सबसे पहले हम बातचीत करते हैं काउंट काबूर के बारे में ही। तो काउंट काबूर इटली को एक करने के लिए तरह तरह की योजनाएं बनाता है और सबसे बड़ी बाधा जो है ना वह ऑस्ट्रिया को मानता है। और आपके जानकारी के लिए मित्र मैं बताऊं, काउंट काबूर एक सफल कूटनीतिज्ञ के साथ साथ एक अच्छा राजनेता और ऐसे कहें तो राष्ट्रवादी विचारधारा का समर्थक करने वाला भी होता है। मित्र काउंट काबूर की कूटनीतिज्ञता का पता आप इस बात से लगा सकते हैं कि वह ऑस्ट्रिया को तो इटली का एकीकरण की बाधा मानता है, लेकिन वह यह भी मानता है कि इटली में अभी उतनी ताकत नहीं है, या ऐसे कहें तो इटली अभी उतनी सशक्त रूप से मजबूत नहीं है कि ऑस्ट्रिया से पंगा ले सके या ऑस्ट्रिया से डायरेक्ट लड़ सके। लेकिन अपने कूटनीतिज्ञता के बल पर वह ऐसी योजना की तलाश करता है जिसे आसानी से ऑस्ट्रिया को पराजित की जा सके या मात की जा सके। और इसी संदर्भ में मित्र एक सन की बात मैं बताना चाहूँगा, वह सन रहता है अठारह सौ तिरपन से चौवन, जिसमें क्रीमिया को लेकर के फ्रांस और ऑस्ट्रिया के बीच में युद्ध होता है। और बिना फ्रांस को बुलाए हुए, ऐसे कहें तो बिना काउंट काबूर को फ्रांस मदद मांगे हुए, या काउंट काबूर जो है फ्रांस की मदद करने के लिए आगे बढ़ जाता है। क्योंकि मित्र इसका मंशा यह रहता है कि यदि हम फ्रांस के साथ दोस्ती करेंगे तो एक दिन ऑस्ट्रिया का जो हस्त ऑस्ट्रिया का जो हस्तक्षेप इटली में है वह एक ना एक दिन कम हो जाएगा। और इसी उद्देश्य से मित्र फ्रांस के साथ देने के लिए क्रीमिया के युद्ध में जो है काउंट काबूर अपनी सेना को भेज देता है। और परिणाम जान करके मित्र आप दंग रह जाएंगे। परिणाम यह होता है कि फ्रांस काउंट काबूर की सेना की मदद से ऑस्ट्रिया पर विजय हासिल करता है और पेरिस में एक संधि होती है। उस संधि में फ्रांस ऑस्ट्रिया के साथ साथ पीडमाउंट और सार्डिनिया के शासक को भी बुलाया जाता है। इससे काउंट काबूर की माता जो है वह चरमोत्कर्ष पर पहुंच जाती है।
इतना ही नहीं मित्र, ये काउंट काबूर अपनी कूटनीतिज्ञता के बल पर उस संधि, उस जो संधि हो रही होती है उसमें ऑस्ट्रिया के हस्तक्षेप जो इटली में होता है उसको गैरकानूनी घोषित कर देता है। और ऐसे कहें ना तो इटली की जो समस्या थी ना उसे पूरे यूरोप की समस्या बना देता है। ऐसे कहें तो सार्डिनिया पीडमोंट पर पूरे यूरोप का नज़र जो है ना आकृष्ट कर देने का काम करता है। तो मित्र आप समझ सकते हैं कि काउंट काबूर जो है कितना बड़ा सफल कूटनीतिज्ञ होता है। इतना ही नहीं मित्र, मैं आगे की बात कहूँ ना तो यह समर फ्रांस के सम्राट होते हैं जिनका नाम रहता है नेपोलियन थर्ड, इनसे यह दोस्ती करता है और इस बात के लिए उन्हें राजी कर देता है कि यदि इन फ्यूचर में ऑस्ट्रिया के साथ हमारी संघर्ष हो तो इसमें फ्रांस हमें सैन्य सुरक्षा प्रदान करेगा, ऐसे कहें तो अपनी सेना मुझे देगा ऑस्ट्रिया के अगेंस्ट लड़ने के लिए। और मित्र आगे ऐसा होता भी है। हाँ, बदले में काउंट काबूर जो है इटली के दो प्रदेश होते हैं जिनका नाम रहता है नेस और सेवाय। यह संधि के तहत फ्रांस के सम्राट को देने की बात करता है। हाँ, कुछ लोग काउंट काबूर की इस नीति को ऐसे कहें तो इस प्रस्ताव की आलोचना करते हैं कि यह कौन सी बात हुई कि इटली के दो प्रदेश सेवाय और नीस को देने के बाद इटली को एक करने के लिए यह काउंट काबूर जो है या नेपोलियन थर्ड से दोस्ती करते हैं। लेकिन मित्र आपके जानकारी के लिए मैं बताऊं, कहा गया है तीन कदम आगे बढ़कर एक कदम पीछे हटना फिर भी दो कदम आगे बढ़ने के बराबर है। ठीक ऐसा ही काम काउंट काबूर का है। काउंट काबूर मानता है कि यह छोटे दो प्रदेश दे देने के बावजूद यदि पूरे इटली को ऐसे कहें तो पूरा इटली का यदि एकीकरण हो जाए तो यह बहुत बड़ी उपलब्धि है, यह कोई छोटी उपलब्धि नहीं है। तो मित्र अभी तक मैं यह आपको बताया कि क्रीमिया युद्ध के बाद जो संधि होती है ऑस्ट्रिया और फ्रांस में, उसका फायदा जो है वह काउंट काबूर भी उठाता है। ऐसे कहें तो सार्डिनिया पीडमोंट का जो शासक विक्टर एमेनुअल है यह भी फायदा इसका उठाता है और फ्रांस के साथ इसकी दोस्ती हो जाती है। ऐसे कहें तो एक संधि होती है जिसमें यह बात होता है कि अगर इन फ्यूचर काउंट काबूर या ऐसे कहें तो सार्डिनिया पीडमोंट यदि ऑस्ट्रिया से युद्ध करेगा तो सार्डिनिया पीडमोंट की हेल्प करने के लिए फ्रांस अपनी सेना देगा। और मित्र ऐसा आगे होता भी है। एक सन की बात मैं मित्र करूंगा, अठारह सौ उनसठ से साठ की बात करूंगा। सीमा के विवाद को लेकर के ऑस्ट्रिया और सार्डिनिया पीडमोंट में युद्ध हो जाता है और संधि प्रस्ताव के तहत फ्रांस हेल्प करने के लिए, ऐसे करें तो फ्रांस सार्डिनिया पीडमोंट का मदद करने के लिए अपनी सेना को भेज देता है। और मित्र आप यह जानेंगे ना कि जैसे ही युद्ध स्टार्ट होता है उसमें फ्रांस की सेना के हेल्प से काउंट काबूर ऑस्ट्रिया का एक बहुत बड़ा राज्य होता है जिसका नाम रहता है लोम्बार्डी, उस पर यह अपनी कब्जा स्थापित करता है। इतना ही नहीं, आगे जो है ऑस्ट्रिया का एक और बड़ा राज्य है जिसका नाम है वेनेशिया, उस पर भी यह अपनी कब्जा स्थापित करता है। लेकिन इससे नेपोलियन बोनापार्ट जो ऐसे कहें तो नेपोलियन थर्ड जो है वह घबरा जाता है और घबराने के कारण यह भी होता है कि काउंट काबूर की महत्ता जो है, लोकप्रियता जो है वह इटली में चरमोत्कर्ष पर होती है, क्योंकि काउंट काबूर के समर्थन में उत्तरी इटली के जो लोग होते हैं, मध्य इटली के लोग जो होते हैं, वह एक बहुत बड़ा जन आंदोलन करने के लिए तैयार होते हैं। लेकिन जैसे ही लड़ाई आगे बढ़ती है, वेनेशिया पर जैसे ही सार्डिनिया पीडमोंट का कब्जा स्थापित होता है, ऐसे कहें तो ऑस्ट्रिया की अवहार होने वाली ही होती है, तब तक यह नेपोलियन थर्ड जो है अपनी सेना को वापस बुला लेता है। परिणाम यह होता है मित्र कि युद्ध यहीं पर समाप्त होता है और ऐसे कहें तो ऑस्ट्रिया और सार्डिनिया पीडमोंट की मध्यस्थता करने की बात नेपोलियन थर्ड फिर से करता है, जिसका रिजल्ट यह होता है मित्र कि लोम्बार्डी पर कब्जा तो काउंट काबूर का रहता है, सार्डिनिया पीडमोंट का रहता है, लेकिन वेनेशिया फिर से ऑस्ट्रिया के नियंत्रण में चला जाता है। लेकिन मित्र काउंट काबूर इतना बड़ा महत्वाकांक्षी होता है कि जो वह सपना मेजनी का लेकर के चला था उत्तरी इटली और मध्य इटली को एक करने का, इसके लिए वह अपने सेवाएं प्रदेश देने की बात फिर से करता है नेपोलियन थर्ड से, और उसे इस बात के लिए राजी कर लेता है कि आप अपनी युद्ध में अपनी भूमिका निष्क्रिय रखेंगे। और सेवाएं प्रदेश को मिलने के बाद नेपोलियन थर्ड इतना मस्त होता है कि वह यहाँ तक कि भी काउंट काबूर से कहता है कि यदि मध्य इटली की जनता और ऐसे कहें तो उत्तरी इटली की जनता यदि एक होना चाहें, ऐसे कहें तो वहाँ जनता की अगर चाहो तो सार्डिनिया पीडमोंट में मिल सकता है, फ्रांस इसका विरोध नहीं करेगा। और मित्र यह पता रहता है काउंट काबूर को, इसलिए वह इस बात के लिए राजी हो जाता है। और अंततः ऐसा होता भी है। आपकी जानकारी के लिए मित्र मैं बताऊं, 1860 से 61 तक एक आप रोम को छोड़ दो तो इटली का पूरा मध्य भाग, मध्य भाग में मित्र मैं परमा मेडोना टस्कनी को लेकर के बात कर रहा हूँ, और उत्तरी इटली में वेनेशिया को छोड़ दो तो यह संपूर्ण को यह एक शासन के अंतर्गत, ऐसे कहें तो विक्टर एमेनुअल के शासन के अंतर्गत लेकर के आता है। मित्र यही रहती है काउंट काबूर की प्लानिंग, यही काउंट काबूर का कार्य रहता है। मित्र इतना ही नहीं, काउंट काबूर का मुलाकात जो है यह दक्षिणी इटली में एक और व्यक्ति से होता है जिसका नाम रहता है गैरीबाल्डी, और गैरीबाल्डी भी अपनी अहम भूमिका निभाते हैं, जिसकी बातचीत मित्र हम कल के लेक्चर में करेंगे। आज बस इतना ही, मैं सिर्फ यह बता पाया कि काउंट काबूर कैसे अपनी कूटनीतिज्ञता के बल पर मध्य इटली को और ऐसे कहें तो उत्तरी इटली को कैसे एक करते हैं। अब मित्र जो सपना मेजनी जो देखा था और अपने जीवन काल में पूरा नहीं कर पाया था उत्तरी इटली और मध्य इटली को एक करने का, उसे यह अपने जीवन काल में ऐसे कहें तो 1860 में यदि आप रोम को छोड़ दें मध्य इटली में, तो परमा मेडोना टस्कनी सहित लेकर ऊपर वेनेशिया को छोड़ दें उत्तरी इटली में, तो संपूर्ण को एक कर देता है। और मित्र आगे मैं बात करूंगा कि कैसे इसकी मुलाकात जो है वह गैरीबाल्डी से होती है। तो यही रहा इटली के एकीकरण का द्वितीय चरण। हाँ, इसमें एक टॉपिक बच रही है मित्र, गैरीबाल्डी का मुलाकात कैसे होता है, इन्हीं सारी बात को हम मित्र यहाँ पर लिखे हैं। थोड़ा सा हम इस पर भी बातचीत कर देते हैं, जो कि मैं बताया आपसे कि विक्टर एमेनुअल जो था वह सार्डिनिया पीडमोंट का नया शासक बनता है, जो राष्ट्रवादी विचारधारा का व्यक्ति होता है। इटली के एकीकरण कार्य को जारी रखने के लिए, ऐसे कहें तो अपने नीति को क्रियान्वित करने के लिए वह काउंट काबूर को प्रधानमंत्री बनाता है। काउंट काबूर के मित्र में बात किया कि वह सफल सफल कूटनीतिज्ञ के साथ साथ एक राष्ट्रवादी व्यक्ति होता है। इटली के एकीकरण में यह सबसे बड़ी बाधा मानता है किसको, ऑस्ट्रिया को मानता है। और मित्र इसकी कूटनीतिज्ञता की बात मैं मित्र करूं तो क्रीमिया वाला युद्ध को आप भूल नहीं सकते हैं, क्योंकि जैसे ही यह अठारह सौ तिरपन चौवन में जो क्रीमिया का युद्ध फ्रांस और ऑस्ट्रिया के बीच में होता है, उसमें यह कूद जाता है फ्रांस का हेल्प करने के लिए, जबकि फ्रांस किसी प्रकार की मदद काउंट काबूर से नहीं मांगता है। लेकिन इसको यह लगता है कि यह बढ़िया असर है फ्रांस का हेल्प करने का, क्योंकि जैसे ही फ्रांस जीतेगा फ्रांस इसकी दोस्त बन जाएगा। और मित्र काउंट काबूर का यह भी मानना होता है कि दुश्मन का दुश्मन दुश्मन का दोस्त होता है। हम चाहेंगे कि इस बात को आप जरूर बारीकी से समझने की कोशिश करेंगे। अंत मित्र यह होता है कि ऑस्ट्रिया की पराजय होती है। रिजल्ट की बात मित्र करूं तो पेरिस में जो शांति सम्मेलन होता है उसमें फ्रांस ऑस्ट्रिया के साथ साथ पीडमाउंट को भी बुलाया जाता है। इससे इसकी महत्ता जो होती है काउंट काबूर की यह आगे बढ़ जाती है और काउंट काबूर जो है ऑस्ट्रिया के हस्तक्षेप जो इटली में होता है उसे गैरकानूनी घोषित कर देता है। इतनी ही नहीं, इटली की समस्या को वह पूरे यूरोप की समस्या अपने बात के माध्यम से बना देता है और नेपोलियन थर्ड से दोस्ती करता है। दोस्ती का बात यह होता है कि अगर इन फ्यूचर हमारी लड़ाई ऑस्ट्रिया के साथ होती है तो आप अपनी सेना दोगे दोगे मुझे, और बदले में वह अपनी सेवाएं और क्या कहें, सेवाएं और नीस प्रदेश देने की बात करता है। हाँ, इसकी आलोचनाएं होती है, काउंट काबूर की आलोचनाएं होती हैं कि यह इटली के राष्ट्रीय अस्मिता के साथ खिलवाड़ है, यानी राष्ट्र को तोड़ने की बात है। लेकिन मित्र कोई दूसरी बातें नहीं होती है। जिस तरह हमारे भारत से पाकिस्तान को अलग करने के पीछे का इंटेंशन हमारे देश के क्रांतिकारियों का आप समझ सकते हैं, ठीक वैसे ही बात यहाँ भी होता है। अंत मित्र मैं बात करूं कि फ्रांस का जो सम्राट होता है वह खुश होता है और यहाँ तक आश्वासन देता है नीस और सेवाई प्रदेश लेने के बाद कि अगर उत्तरी इटली और मध्य इटली की अगर जनता ऐसे कहें तो जनमत संग्रह के आधार पर यदि इटली में मिलना चाहे तो हम किसी प्रकार की कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे। और मित्र अंत अंत में ऐसा होता भी है। आप जानते हैं कि अठारह सौ उनसठ से साठ में ऑस्ट्रिया और पीडमोंट में सीमा संबंधी लेकर विवाद होता है, लेकिन जैसे ही विवाद होता है फ्रांस हेल्प करने के लिए काउंट काबूर का आता है और काउंट काबूर बहुत बड़ी जीत स्थापित करता है। यानी ऐसे कहें तो जो ऑस्ट्रिया का बहुत बड़ा राज्य होता है लोम्बार्डी, उस पर इसकी कब्जा हो जाती है, वेनेशिया पर कब्जा हो जाती है। हाँ, इससे थोड़ी सी घबराहट नेपोलियन थर्ड को होती है, इसलिए वो अपनी सेना को वापस कर लेता है। लेकिन अंतमित इसकी लोकप्रियता इतनी ज़्यादा होती है काउंट काबूर की कि यह अपने जीवन काल ऐसे कहें तो 1860 से इकसठ में रोम को छोड़ करके बाकी सभी उत्तरी इटली को और मध्य इटली को आपस में मिला लेता है और वेनेशिया को भी छोड़ करके बाकी सभी रियासतों को अपने आप में मिला लेता है। और इसकी मुलाकात जो है ना दक्षिणी इटली में होती है गैरीबाल्डी से, जो मित्र वह भी बहुत बड़ा रोल वादा करता है, जिसके बारे में मित्र मैं कल बातचीत करूंगा। आपने मित्र मुझे ध्यान से सुना, इसके लिए एक बार पुनः सत सत नमन। हाँ, पूरे कंसेप्ट के साथ यदि पढ़ना चाहते हैं ना तो आप चाहेंगे हम कि इसे बुक में भी पढ़ेंगे। Okay, bye, thanks.